मौलाना जर्जिस एक चर्चित नाम और लंबे समय से बलात्कार का आरोपी, कोर्ट ने दोषी करार दिया और आज सजा हुई। हमारे साथ अवधेश सिंह जी हैं। अवधेश जी, आप इस केस को लेकर आगे बढ़ रहे थे, कैसे ये केस आगे बढ़ा और आज एक महत्वपूर्ण दिन जब कोर्ट ने सजा सुनाई 10 साल की मौलाना जर्जिस को और पीड़िता पर भी लगातार दबाव बनाया गया, किस तरीके से आप लोगों ने न्याय को दिलवाया?
देखिए, ये मुकदमा करना बड़ा आसान नहीं था, क्योंकि जो अभियुक्त है वो बहुत बड़ा मुस्लिम धर्मगुरु है और पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में, देश विदेश में इसके करोड़ों फॉलोअर हैं। अपनी स्पीचें देता है, तकरीर करता है। उसी तकरीर के दौरान 2013 में पीड़िता से इसकी मुलाकात होती है और पीड़िता इससे कुछ समस्याओं पर समाधान चाहती है। उसके लिए ये बुला के ले जाता है, उसको कहता है कि गोलगड्डा आओ, और गोलगड्डा जाती है, वहाँ से लेके जाता है ये कैंट, एक होटल में जाता है, वहाँ इसके साथ ज़बरदस्ती बलात्कार करता है और पीड़िता के विरोध करने पर ये वीडियो दिखाता है और कहता है कि देखो चुप रहो, अगर किसी से कहोगी तो ये वीडियो वायरल कर दूंगा, अन्यथा मैं तुमसे शादी कर लूँगा। और ये शादी का वादा करते हुए और वीडियो को वायरल करने की धमकी दे करके लगातार दो साल तक इससे बलात्कार करता रहा। फाइनली जब इसने शादी से इनकार कर दिया तो पीड़िता ने जैतपुरा थाने में सन 16 में एफआईआर दर्ज कराई और एफआईआर दर्ज कराने के बाद सत्रह एक दो हज़ार सोलह को, और एफआईआर दर्ज कराने के बाद उसका महिला का एक सौ चौंसठ सी आर पी सी का बयान उनतीस एक दो हज़ार सोलह को मजिस्ट्रेट के सामने दर्ज कराया गया। उसमें भी उसने पूरी घटना की तस्दीक की और उसके बाद फिर चार्जशीट आ गई तीन सौ छिहत्तर, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः में आरोप बना और गवाही शुरू हुई। पीड़िता का बयान हुआ और चार लोगों का बयान हुआ, आइए का बयान हुआ और फाइनली आर्गुमेंट के पहले तक इसमें मैं अधिवक्ता था। कुछ खास कारणों से।
ये बताइए कि इस दौरान कुछ धमकियां भी मिली पीड़िता को?
पीड़िता ने एप्लीकेशन ज़रूर दिया था एसएसपी को कि धमकी मिल रही है, सुलह का दबाव बनाया जा रहा है और कोर्ट में भी उसने दरखास्त दिया था और पीड़िता के लिए वाकई बड़ा संकट भरा समय था, लेकिन वो डटी रही अपने बयान।
आज क्या सजा हुई और आगे क्या दरवाजे खुले हैं दूसरे पक्ष के पास?
आज इसमें तीन सौ छिहत्तर में माननीय न्यायालय ने 10 साल की सज़ा की है, 504 में एक साल की की है, 506 में दो साल की की है और दस हज़ार रुपये का जुर्माना किया है। और जुर्माना न देने पर छः महीने की अतिरिक्त सज़ा भुगतनी होगी। जहाँ तक उसके सवाल रास्ते का है तो स्वाभाविक रूप से अभियुक्त हाई कोर्ट जाएगा ही, वो अपील करेगा इसकी।
अब तो सजा होगी, अब जेल भी जाना पड़ेगा।
जेल जा चुका है वो, सज़ा होने के पहले के साथ ही उसको जेल भेज दिया गया है। अब हाई कोर्ट पर डिपेंड करता है कि वहाँ क्या निर्णय होता है।
जब तक हाई कोर्ट से कोई राहत नहीं मिलेगी तब तक जेल में रहना
नहीं, तब तक उसको जेल में रहना पड़ेगा, उसको जेल में रहना पड़ेगा।
तो ये माना जाए कि एक लंबी लड़ाई के बाद आज न्याय मिला है।
हाँ, बिल्कुल लंबी लड़ाई के बाद न्याय मिला है। और सबसे सुखद बात यह है कि ये समाज में वो किसी धर्म के गुरु हों, ये जो धर्म गुरुओं का चरित्र समय समय पर उजागर होता रहता है, ये बड़ा दुखद है। इन धर्म गुरुओं के हजारों नहीं लाखों करोड़ों फॉलोअर होते हैं और उनकी आत्मा को और उनको भावना को बहुत ठेस लगती है। ऐसे इन ऐसे लोगों की सज़ा होना अपने आप में एक अच्छा संदेश जाएगा।
बिल्कुल समाज के लिए नजीर है सजा होना, जाहिर सी बात है। एक लंबा इंतजार जरूर करना पड़ा, पर आज वाराणसी के द्रुतगामी न्यायालय ने जिस तरीके से सजा सुनाई है उसके बाद मौलाना को जेल जाना पड़ा। अब आगे उच्च न्यायालय का दरवाज़ा भले ही खुला है, पर जिस तरीके से सजा हुई, हालांकि सजा में छः साल का वक्त जरूर लग गया, पर पीड़िता को इंसाफ जरूर मिल पाया है। वीडियो जर्नलिस्ट विपिन सिंह के साथ सुशांत मुखर्जी, News Nation, वाराणसी।